नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी jssc के द्वारा जो वैकेंसी आया है, सचिवालय आशुलिपिक की वैकेंसी, ठीक है, तो इसके syllabus के बारे में बात करेंगे दोस्तों। इसका जो खोरठा का syllabus है उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है, क्योंकि खोरठा का जो syllabus है दोस्तों, चाहे आप JSSC एक्साइज कांस्टेबल में देखें, jssc, अ, सीजीएल में देखें, या फिर jssc का जो टेक्निकल सेवा आया है उसमें खोरठा का syllabus देखें, तो सब में खोरठा का syllabus में कुछ चेंजेज रखा गया है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे इसके syllabus और साथ ही देखेंगे कि इसमें क्या चेंजेज है वैसे कैंडिडेट्स जो एलिजिबल है इसको भरने के लिए, और साथ ही भरने के बाद अगर आप सीजीएल भरे हैं, एक्साइज कांस्टेबल भरे हैं, तो इसमें खोरठा में आपको अलग से क्या रणनीति भी तैयार करना पड़ेगा, क्या अलग से आपको मेहनत करना पड़ेगा। तो इसके खोरठा के syllabus को देखेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले देखेंगे दोस्तों, देखिए आपका जो सेकंड पेपर रहेगा उसमें खोरठा आपका, अ, सब्जेक्ट रहेगा, और एज ए सब्जेक्ट आप जो इन बारह भाषाओं में से चूज करेंगे उन्हीं में से आपको प्रश्न पूछा जाएगा। तो यहाँ पे हम बात करेंगे आपका खोरठा के बारे में, ठीक है। तो ये रहा खोरठा और इसी के बारे में बात करेंगे। और पेपर टू के बारे में आप सभी को एक जानकारी दे दूं दोस्तों कि आपका पेपर टू का जो एग्जाम होगा दोस्तों वो रहेगा हंड्रेड ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न पूछा जाएगा, और इसमें एक क्वेश्चन में आपको जो मार्क्स मिलेंगे वो तीन नंबर मिलेंगे, और इसमें टोटल जो नंबर मिलेगा वो तीन सौ अंक आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, तीन सौ नंबर के। और जो परीक्षा की अवधि रहेगा दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर दो घंटा आपको समय दिया जाएगा, यानी सौ प्रश्न सॉल्व करने के लिए आपको दो घंटा मिलेगा। इसमें यानी पेपर टू में, पेपर टू में दोस्तों आप सभी को थर्टी परसेंट मार्क्स लाना अनिवार्य होगा, यानी क्वालिफाई करने के लिए अगर आप चाहते हैं कि आप क्वालिफाई करें, यानी पेपर थर्ड, इसके बाद जो पेपर थर्ड होता है, हालांकि इसमें पेपर थर्ड है नहीं, इसमें सिर्फ दो ही पेपर है, परसेंट मार्क्स लाना ही पड़ेगा दोस्तों, ठीक है, यानी इसमें क्वालिफाई करने के लिए आपको थर्टी परसेंट मार्क्स लाना है। तो चलिए इसके खोरठा के syllabus को देखते हैं। देखिए दोस्तों, खोरठा के syllabus में अगर देखें तो यहाँ पे तीन चीज़ों को शामिल किया गया है बेसिकली। अगर देखें तो गद्य भाग, फिर है दूसरा व्याकरण सेगमेंट, और तीसरा जो है निबंध सेगमेंट, यानी तीन चीज़ों को शामिल किया गया है। गद्य भाग में देखें तो देखिए, देखिए यहाँ पे रखा गया है कहानी, एकांकी, नाटक और लघु उपन्यास, ये चीज़ रखा गया है। देखिए इसमें जो बुक है वो एसएससी की तरफ से सजेस्ट भी कर दिया गया है। खोरठा गद्य पद संग्रह, इस किताब को पढ़ना है दोस्तों, ठीक है, ये एसएससी की तरफ से सजेस्ट किया गया है। और दूसरा जो किताब है वो है दू डायर जिरहुल फूल, तो ये दो चीज़ आपको पढ़ना है दोस्तों गद्य भाग में, ठीक है। इसका प्रकाशक भी दे दिया है खोरठा साहित्यिक सांस्कृतिक परिषद बोकारो, ठीक है। व्याकरण में बात करें तो देखिए व्याकरण में जो आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि इसकी सेगमेंट में, वो है संज्ञा से प्रश्न पूछा जाएगा, फिर सर्वनाम है, कारक है, लिंग है, लिंग निर्णय, मुहावरा है और कहावत है। इसके अलावा इसके सहायक पुस्तक जो है दे दिया गया है रेफरेंस के रूप में, आप इन किताबों को यूज़ कर सकते हैं, एसएससी की तरफ से कहा गया है। क नंबर में दिया है कि खोरठा साहित्य सदानिक व्याकरण, लेखक ए के झा, इनके किताब को आप पढ़ सकते हैं सहायक के रूप में। फिर खोरठा व्याकरण जो है लेखक वासुदेव महतो जी का किताब जो है आप इसको पढ़ सकते हैं खोरठा व्याकरण में। निबंध में बात करें दोस्तों तो निबंध जो है वो दिया है समसामयिक विषय पर आपको निबंध से प्रश्न जो रहेगा रहेगा, ठीक है, जिसमें दिया है देखिए सहायक ग्रंथ दिया है खोरठा निबंध संग्रह, संपादक मंडल भी दे दिया है Kumari Shashi, doctor Vinod Kumar, doctor V N Ohdar के जी का किताब जो आता है खोरठा निबंध संग्रह, आप उसको पढ़ेंगे। फिर दिया है खोरठा निबंध जो doctor B N Ohdar sir का किताब है, उस किताब को। चूंकि अगर देखा जाए दोस्तों खोरठा निबंध जो है ना दोस्तों, ये हर JSSC के हर syllabus में इस किताब को रखा गया है बी एन ओहदार सर का खोरठा निबंध। चाहे आप CGL का बात करें, चाहे आप CGL टेक्निकल का जो आया है उसमें बात करें, ये खोरठा निबंध हर में मेंशन है और इसमें भी मेंशन किया गया आशुलिपिक वाला में। तो ये है दोस्तों आपका खोरठा का syllabus, जो कि देखा जाए तो CGL का syllabus से ये छोटा, काफ़ी छोटा syllabus है दोस्तों। तैयारी करना भी आसान है। और इसमें फाइट की बात करें तो CGL जो आशुलिपिक की वैकेंसी है दोस्तों, इसमें फाइट डेफिनेटली बहुत कम कंपटीशन है, लो कंपटीशन का एग्जाम है। सर थे दोस्तों पहले से ही कुछ लोग मन बना लिए हैं कि शॉर्ट हैंड बहुत ज़्यादा कठिन होता है, अभी उतना टाइम नहीं है, प्रैक्टिस नहीं कर पाऊँगा, इन तमाम एक्सक्यूज़ के वजह से वो तैयारी में नहीं लग रहे हैं। और डेफिनेटली ये वैकेंसी जो है दोस्तों डेफिनेटली ये खाली रह जाता है। अमूमन देखा जाए यानी चार सौ बावन पदों की जो वैकेंसी है ये इसमें सीट्स खाली रह जाएंगे दोस्तों। इसका रीज़न यही होता है कि लोग शॉर्ट हैंड सीखना नहीं चाहते हैं या फिर शॉर्ट हैंड बहुत लोगों को आता ही नहीं है और अभी टाइम भी मिल रहा है तो वो लोग करना नहीं चाहते हैं, पहले से मन बना लेते हैं कि ये नहीं हो पाएगा, ठीक है, जिस वजह से ये वैकेंसीज भी खाली चला जाता है। तो वैसे कैंडिडेट्स जो लोग पहले से थोड़ा बहुत सीखे हुए हैं और जो अभी से लग गए हैं, उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ा मौका है दोस्तों इसमें। और ये आशुलिपिक यानी स्टेनो का जो जॉब होता है दोस्तों, job profile बहुत ही अच्छा job profile माना जाता है। इसीलिए आप सभी को कहना चाहूँगा दोस्तों, जो लोग नहीं भरे हैं फॉर्म वो लोग बिल्कुल डेफिनेटली फॉर्म भरें और एक मौका के रूप में इसमें आप जॉब को तलाश सकते हैं। बशर्ते आपको पूरे मन लगन के साथ इसमें लगना पड़ेगा, आप सीख जाएंगे डेफिनेटली। अगर आप कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगा, और जो लोग कोशिश ही नहीं करेंगे वैसे स्थिति में कुछ कहना मुश्किल है। जो भी हो दोस्तों, इस प्रकार के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.